हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी में कमर में दर्द होना, पीठ में दर्द होना, बैक पेन होना या फिर घुटनों में दर्द होना, पैरों के हड्डियों में दर्द होना, नॉर्मल, ये सारी बातें नॉर्मल होती है, कुछ ना कुछ सिम्टम्स लगा ही रहता है। लेकिन प्रेगनेंसी में कुछ ऐसे भी सिम्टम्स होते हैं जिसको कि आपको नज़र नज़रअंदाज बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। उनमें से एक है आपके प्राइवेट पार्ट में खुजली होना। देखिए फ्रेंड्स, प्राइवेट पार्ट में खुजली क्यों होती है, क्या रीज़न होता है और इससे बचने का घरेलू उपाय क्या-क्या होता है, इस वीडियो में मैं आपको ये जानकारी देने वाली हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें, ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि जल्दी से जल्दी हमें 5000 के सब्सक्राइबर पूरे करने हैं। फ्रेंड्स, होता क्या है सबसे पहले ये जानिए। जब आप प्रेग्नेंट हो जाते हो तो प्रेगनेंसी में आपका, आपके बॉडी का जो इम्यूनिटी, इम्यूनिटी सिस्टम होता है वो थोड़ा लो हो जाता है, थोड़ा वीक हो जाता है। आपका पाचन क्रिया भी वीक हो जाती है, आपकी बॉडी ही वीक हो जाती है, हल्की फुल्की वो वीक चलने लगती है, जिससे आपको काफ़ी सारी समस्याएं हो, समस्याएं होने लगती हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि आपके प्राइवेट, प्राइवेट पार्ट में खुजली इन्फेक्शन क्यों हो जाते हैं। फ्रेंड्स, खुजली और इन्फेक्शन ये इतने ख़तरनाक होते हैं कि अगर आपको बार-बार रिपीटेड इन्फेक्शन हो रहे हैं तो ये समझिए कि आपको प्री मेच्योर डिलीवरी का भी सामना करना पड़ सकता है। अगर ये आपको रिपीटेड इन्फेक्शन आठवें नौवें महीने सातवें महीने में हो रहे हैं तो आपको प्री मेच्योर डिलीवरी हो सकती है। ये आपको रिपीटेड इन्फेक्शन पहले यानी कि पहली तिमाही में हो रही है, पहले ट्राइमेस्टर में हो रहे हैं तो आपको मिसकैरेज का भी सामना करना पड़ेगा। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ये किस रीज़न से होता है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहला तो रीज़न ये होता है कि आप हाइजीन अपना मेंटेन नहीं करती हैं, पहला रीज़न ये होता है। दूसरा रीज़न ये होता है कि जब आप टॉयलेट करने जाती हैं, पोटी करने जाती हैं, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जब आप पोटी करने जाती हैं तो आपको धुलने का तरीका आना चाहिए। आपको आगे से पीछे, पीछे से आगे नहीं लेकर जाना चाहिए, बल्कि आपको आगे से पीछे की तरफ धुलना चाहिए। अगर पीछे से आगे की तरफ धुलेंगे तो इसमें जो आपके मैं पोटी की बैक्टीरिया होती है वो आपके प्राइवेट पार्ट में चली जाती है और आपको इन्फेक्शन का खतरा हो सकता है। दूसरी बात आपको ये होती है कि जब आपको वाइट डिस्चार्ज हो रहा है या फिर हल्की फुल्की पानी की लीकेज हो रही है तो इसमें महिलाएं क्या करती हैं कि एक ही पैंटी पहनी रहती हैं और उसको चेंज नहीं करती हैं, जो कि उस बार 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 वो वाइट डिस्चार्ज होता है, बार बार वो गीला होता है और वही उसमें पहनी रहती हैं और उसमें बैक्टीरिया पनप जाते हैं। इससे भी आपको इन्फेक्शन का खतरा हो सकता है।
इसके अलावा आप जो महिलाएं काफ़ी टाइट कपड़े पहनती हैं, यानी कि टाइट अंडरगारमेंट्स पहनती हैं, टाइट ब्रा ब्रा पहनती हैं, उन्हें इन्फेक्शन का ख़तरा काफ़ी होता है। क्योंकि आपको मैंने हर वीडियो में ये बताया है कि आपको अंडरगारमेंट्स एक साइज़ या दो साइज़ अपने से बड़ा लेना चाहिए। जो आप पहले साइज़ पहनती थी उससे इस समय आपको दो साइज़ बड़ा लेना चाहिए। क्यों लेना चाहिए? क्योंकि इस समय आपका बेबी पंप बड़ा हो रहा है, आपके ब्रेस्ट में चेंजेज आते हैं, आपका ब्रेस्ट हल्का फुल्का उसमें काफ़ी हैवी पेन महसूस होने लगता है, बड़ा होने लगता है, आपके थाई में चेंजेज आ जाते हैं, यानी कि पूरी बॉडी आपकी मोटी होने लगती है, जिससे कि आपको दो साइज़ अधिक ही पहनना चाहिए। इसके बाद अगर आपको वाइट डिस्चार्ज की काफ़ी समस्या है तो आपको एक ही पैंटी पे नहीं रहना चाहिए, दो से तीन पैंटी ज़रूर चेंज करने चाहिए। अब बात करते हैं कि कैसे इसको ठीक किया जाए। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपको वाइट डिस्चार्ज हो रहा है तो आपको दो से तीन पैंटी चेंज करने हैं। इसके अलावा आपको अपने कैप साइज़ से दो साइज़ बड़ा पहनना है, पैंटी हो या ब्रा हो, कोई भी चीज़ हो। इसके अलावा जब भी आप रिलेशन मेंटेन कर रही हैं उस समय आपको अपने हाइजीन का ख्याल काफ़ी रखना है। इसमें महिलाएं काफ़ी गलतियां कर जाती हैं, क्योंकि जब आप रिलेशन बनाती हैं तो उस समय आपको क्या करना चाहिए कि रिलेशन के बाद अपना प्राइवेट पार्ट को वॉश कर लेना चाहिए। इससे क्या होता है कि इससे आपके अंदर इन्फेक्शन की जो बैक्टीरिया होती है वो नहीं पनप नहीं पनपने पाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप ज़्यादा केमिकल वाले सोप या शैम्पू का भी इस्तेमाल करती हैं अपने प्राइवेट पार्ट को वॉश करने के लिए तो वो भी आपको नुकसान करता है, जो कि उसमें अच्छे जो बैक्टीरिया होते हैं वो मर जाते हैं। तो आपको ये भी काम नहीं करना है। अगर आपको रिपीटेड इन्फेक्शन होने का खतरा हुए है प्रेगनेंसी में तो एक काम आपको करना है, आप सबसे पहले अजवाइन का पानी ले लीजिए या फिर आप नीम की जो पत्ती आती है ना उसको बॉयल कर लीजिए, एक लीटर आधे लीटर पानी में बॉयल करके उस पानी को छान लीजिए और छान के वही पानी आप एक डिब्बे में भर के रख लीजिए और आप उसी पानी से हल्का सा गुनगुना करके और अपना वाश कर लीजिए। इससे क्या होता है कि अगर फ्रिज में इस पानी को रखती हैं तो हल्का सा गुनगुना करके तो ही वाश करिएगा, ठंडे पानी से नहीं आपको वाश करना है, नहीं तो वहाँ की मांसपेशियाँ जो है सिकुड़ जाती हैं। तो आपको हल्का सा गुनगुना रहेगा तभी वाश करना है। आप फ्रिज में रखेंगी तो कम से कम चार से पाँच दिन तो ये पानी चल ही जाएगा। तो आप दोनों में से कोई एक पानी बना लीजिए, बना के रख लीजिए। इसके अलावा आपको वेस्टर्न टॉयलेट का नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। उसमें क्या होता है कि उसमें कहीं ना कहीं टॉयलेट रह ही जाती है, उसमें कहीं ना कहीं गंदगी रह ही जाती है। जब आप उस पर बैठ के टॉयलेट करती हैं तो उसमें इन्फेक्शन होने का आपको ज़्यादा खतरा रहता है। आपको जो इंडियन टॉयलेट है उसको इस्तेमाल करना चाहिए। उसमें क्या होता है कि उसमें आप अपना पैर जो है होल्ड करके बैठती हैं तो उसमें इन्फेक्शन होने का खतरा काफ़ी कम होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप जो है आपका जो अंडरगारमेंट्स है उसे आप धुल रही हैं तो हो सके तो आप थोड़ा सा डिटॉल में धुल लीजिए और उसे सूरज की किरणों में सुखाइए। जो धूप आती है ना उसमें सुखाइए। उससे क्या होता है, उसमें की कितनी भी बैक्टीरिया होंगी जितनी भी वो मर जाती हैं। इससे भी आपको इन्फेक्शन होने का चांस काफ़ी कम रहता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, जब भी आप टॉयलेट करने जाती हो तो उस समय एक चीज़ का आपको ख्याल करना है कि जब भी ए टू जेड कभी भी जाती हो तो उस समय आपको साफ़ वाटर से अपना प्राइवेट पार्ट को क्लीन ज़रूर करना चाहिए। इससे क्या होता है कि जो उसमें बैक्टीरिया रहते हैं टॉयलेट के बाद वो जो है नहीं पनप नहीं पनपते हैं, वहाँ की हाइजीन मेंटेन हो जाती है, क्लीन हो जाती है, तो वहाँ पे बैक्टीरिया नहीं उत्पन्न हो सकते हैं। फ्रेंड्स, क्या होता है कि जब आप प्रेगनेंसी कंसीव करती हो तो आपके वेजाइना का पीएच लेवल काफ़ी कम हो जाता है। तो इसके लिए आप अपने डाइट को भी देखिए कि डाइट में क्या-क्या चीज़ इंक्लूड करना है। आप डाइट में एक कटोरी दही ज़रूर इस्तेमाल करिए। फ्रेंड्स, दही में ऐसी चीज़ें, ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो कि आपके प्राइवेट पार्ट के पीएच लेवल को मेंटेन रखते हैं। अगर आप, अब तो विंटर का सीज़न आ रहा है, तो अगर आप दही खाना चाहती हैं तो फ्रिज का दही या फिर खट्टी खट्टी दही या फिर बाहर का दही आपको नहीं खाना चाहिए। घर में बन जमाई हुई दही खाइए। अगर आपको प्रेगनेंसी में सर्दी जुकाम का समस्या है तो दही को नहीं खाइए। इसके जगह पे आप खट्टे फलों का इस्तेमाल कीजिए। आंवला हो गया, जो है ऑरेंज हो गया, इसके बाद आपका मौसमी हो गया, इन सब, इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल करेंगी तो आपका पीएच लेवल मेंटेन रहता है। तो आपके जो प्रेगनेंसी है उसमें आपके वेजाइना का पीएच लेवल मेंटेन करना काफ़ी ज़रूरी है। नहीं तो अगर पीएच लेवल कम, पीएच लेवल तो आपका कम हो जाता है लेकिन उसे मेंटेन करना काफ़ी ज़रूरी है। पीएच लेवल कम हो जाएगा तो आपको बार-बार इन्फेक्शन होगा और जब बार-बार रिपीटेड इन्फेक्शन होगा, बार-बार इन्फेक्शन होगा तो आपको प्री मेच्योर डिलीवरी का सामना करना पड़ सकता है। तो इस चीज़ को आपको ख्याल करना है और जो जो मैंने बताया है उस चीज़ को भी ख्याल करना है। I hope कि ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा होगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, उस पर ज़रूर वीडियो बनेगा। बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।